हमारे भारत में बहुत सारी जगहों पर TRUCKS चलती है। TRUCKS का इस्तेमाल ट्रांसपोर्ट सेक्टर में बहुत होता है। पर आपने कभी सोचा है कि इतने शानदार TRUCKS भारत में कहाँ बनते हैं? तो आज के वीडियो में हम जानेंगे भारत में कौन सी ट्रक का निर्माण कहाँ पर होता है, जिनकी वजह से आज हमारा ट्रांसपोर्ट बिजनेस इतना आगे बढ़ चुका है। ट्रांसपोर्ट बिजनेस की बात हो रही है तो मैं आपको एक यूजफुल ऐप के बारे में बताना चाहूँगा। इस ऐप का नाम है transport book. Transport book app की मदद से आप अपने ट्रांसपोर्ट बिजनेस को ऑनलाइन मैनेज कर सकते हैं। इस ऐप में आप बहुत सारे प्रकार की जानकारी स्टोर कर सकते हैं, जैसे कि पार्टी की ट्रिप डिटेल्स, ट्रिप कहाँ से शुरू हुई और कहाँ खत्म हुई, भाड़ा कितना तय हुआ है, एडवांस पेमेंट कितना मिला है, बैलेंस पेमेंट कितना बचा है, ट्रिप में कितना खर्चा हुआ है, जैसी बहुत सारी जानकारी आप इसमें ऑनलाइन स्टोर कर सकते हैं। इसी के साथ साथ ट्रक मालिक अपने खर्चों को मैनेज कर सकता है, जैसे कि ईएमआई कब आ रही है, सर्विस शेड्यूल क्या है, ट्रक के डॉक्यूमेंट्स की एक्सपायरी कब है, सब कुछ ऑनलाइन होता है। और आप इस ऐप की मदद से हर एक ट्रक का प्रॉफिट और लॉस निकाल सकते हैं। और इसके अलावा कौन से शहर में डीजल की कीमत कितनी है वो चेक कर सकते हैं। और इस ऐप को आप गूगल प्ले स्टोर पर जाकर फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। और इसे आप पीसी या लैपटॉप पर भी चला सकते हैं TransportBook डॉट इन पर जाकर। और इस ऐप की सभी जानकारी 256 बिट एनक्रिप्टेड है। ये वही सिक्योरिटी है जो बैंक्स भी यूज करती है। इसकी वजह से आपकी सभी जानकारी सुरक्षित रहती है। तो जाइए और transport book app को डाउनलोड करके उसे यूज कीजिए। सबसे पहले जानते हैं टाटा मोटर्स के बारे में। टाटा मोटर्स के भारत में तीन प्लांट है। सबसे पहला प्लांट है पुणे प्लांट। इस पुणे प्लांट में टाटा मोटर्स की Yodha series 407, 912, 709, ultra series, intra series, ILCV यानी intermediate light commercial vehicle segment की सभी गाड़ियों का निर्माण टाटा मोटर्स के पुणे प्लांट में होता है। इसके अलावा इस प्लांट में टाटा मोटर्स की विंगर और कुछ बस चेसिस का प्रोडक्शन भी यहीं पर होता है। आप जानते हैं सेकंड प्लांट के बारे में, यानी टाटा मोटर्स के जमशेदपुर प्लांट के बारे में। इस प्लांट में बहुत सारे प्रकार की बड़ी गाड़ियां बनती है, जैसे कि 6 टायर, 10 टायर, 12 टायर, 14 टायर, 16 टायर। और इन्हीं के साथ साथ यहाँ पर प्राइमा सीरीज, सिग्ना सीरीज और जितने भी काउल चेसिस वगैरह बनते हैं वो इस प्लांट में बनते हैं। और इस प्लांट में टाटा मोटर्स के टिपर्स यानी डंपर्स का प्रोडक्शन भी होता है। अब जानते हैं टाटा मोटर्स के तीसरे प्लांट के बारे में, जो है पंतनगर प्लांट। इस पंतनगर प्लांट में टाटा मोटर्स की सबसे ज्यादा बिकने वाली एस गोल्ड इस मिनी ट्रक का प्रोडक्शन होता है। अगला ब्रांड है महिंद्रा एंड महिंद्रा। इस कंपनी के भारत में बहुत सारे प्लांट्स हैं, जिनमें से इनका पहला प्लांट जो है वो है चाकन पुणे में। यहाँ पर इनकी Blazo truck series, Furio truck series, Jio truck series जैसे बहुत सारे TRUCKS बनते हैं। इसके अलावा इनका सेकंड प्लांट जो है वो नासिक में है।
नासिक में इनकी बोलेरो पिकअप और स्कॉर्पियो पिकअप का प्रोडक्शन होता है। इनका जो थर्ड प्लांट है वो जहीराबाद में है। जहीराबाद में इनकी जीतो इस मिनी ट्रक का प्रोडक्शन होता है। इनके अलावा इनका एक चौथा प्लांट भी है जो कांदिवली मुंबई के पास है। इस प्लांट में mahindra की सबसे ज्यादा चहीती पिकअप 1.7 टन और पिकअप 1.3 टन का प्रोडक्शन यहीं पर होता है। पर एक बात ध्यान में रखिए कि mahindra अपने अपने हिसाब से प्लांट को कस्टमाइज करता है, जिसके कारण जिस गाड़ी का निर्माण नासिक में हो रहा है उसी गाड़ी का निर्माण हरिद्वार में भी हो सकता है और उसी गाड़ी का निर्माण कांदिवली प्लांट में भी हो सकता है, क्योंकि mahindra की इस गाड़ी को डिमांड बहुत ज़्यादा है। इसीलिए mahindra अपने तीनों फैसिलिटी को यूज करता है अपने कस्टमर्स की डिमांड को पूरी करने के लिए। आप इस गाड़ी की पॉपुलैरिटी और डिमांड को इस बात से जान सकते हैं कि इस गाड़ी पर mahindra हमेशा दो से तीन महीने का वेटिंग पीरियड ऑफर करती है। अगली कंपनी है ashok Leyland. इस कंपनी की पॉपुलैरिटी साउथ इंडिया में इतनी ज़्यादा है कि यहाँ पर 90% ट्रक्स ashok Leyland कंपनी की होती है। इस कंपनी के भारत में बहुत सारी जगहों पर प्लांट्स है, जैसे कि भंडारा, पंतनगर, होसूर जैसे बहुत सारी जगहों पर इनके प्लांट्स है और ट्रक्स का प्रोडक्शन इनका होसूर में होता है। होसूर में इनकी इकोमेट, Dost, M A V, tippers, R M C, tractor trailers और इसी होसूर प्लांट में ashok Leyland कंपनी की डिफेंस व्हीकल जो गाड़ियां इंडियन आर्मी की तरफ से यूज होती है उन गाड़ियों का प्रोडक्शन भी यहीं पर होता है, जैसे कि स्टैलियन वगैरह वगैरह। अब जानते हैं अगले ब्रांड के बारे में जिसका नाम है bharat benz। इस कंपनी की गाड़ियों का प्रोडक्शन ओरागाडम चेन्नई के पास होता है। इस प्लांट में bharat benz की सभी ट्रक्स का निर्माण होता है। इस प्लांट में bharat benz के 6 टायर, 10 टायर, 12 टायर, 14 टायर जैसे बहुत सारे ट्रक्स, ट्रैक्टर्स और टिपर्स का प्रोडक्शन इसी प्लांट में होता है। अब जानते हैं अगले ब्रांड के बारे में जिसका नाम है eicher मोटर्स। इस कंपनी का प्लांट पीथमपुर मध्य प्रदेश में स्थित है। यहाँ पर इनकी बहुत सारे ट्रक्स का प्रोडक्शन होता है। इनके अलावा पीथमपुर इंडस्ट्रियल एरिया में force मोटर्स का प्लांट भी है। इस प्लांट में force मोटर्स की ट्रैवलर डिलीवरी वैन और साथ ही साथ कार्गो किंग इस पिकअप ट्रक का प्रोडक्शन होता है। अगली कंपनी है sml आइसुजू। इस कंपनी का प्लांट रोपर पंजाब में स्थित है। यहाँ पर इनकी ट्रक्स और बसेस का प्रोडक्शन होता है। इस कंपनी के ट्रक्स और टिपर्स को काफी लोग पसंद करते हैं और साथ ही साथ इनकी जो प्रोडक्ट रेंज है वो ऑलमोस्ट I L C V यानी intermediate light commercial vehicle segment में ज्यादा है। और साथ ही साथ इस कंपनी को आज भी बहुत सारे लोग स्वराज माजदा नाम से भी जानते हैं। अब जानते हैं इंडिया के प्रीमियम ब्रांड्स के बारे में जो ट्रक्स बनाती है। इनमें सबसे पहला नाम आता है Volvo का। Volvo कंपनी का प्लांट जो है वो होसकोट कर्नाटक में स्थित है। इस होसकोट प्लांट में Volvo की ट्रक्स, बसेस, ट्रैक्टर्स और टिपर्स का प्रोडक्शन होता है और इसी प्लांट के पास Volvo ड्राइवर्स की ट्रक्स और बसेस की ट्रेनिंग भी होती है। Volvo कंपनी के अलावा कर्नाटक राज्य में एक और प्रीमियम ब्रांड का प्लांट है जिसका नाम है scania। scania के नरसापुरा प्लांट में सिर्फ ट्रक्स का प्रोडक्शन होता है, पर इस प्लांट में कुछ समय पहले scania कंपनी की बसेस भी बना करती थी, पर कुछ कारणों की वजह से scania कंपनी ने भारत में अपने बसेस का प्रोडक्शन बंद कर दिया है।
आप जानते हैं कुछ ऐसे कंपनियों के बारे में जिन्होंने भारत में पहले अच्छा व्यापार किया था, पर उन्होंने कुछ कारणों की वजह से भारत में प्रोडक्शन बंद कर दिया है। इसमें सबसे पहला नाम आता है AMW का, यानी एशियन मोटर वर्क्स का। ये भारत की एक कंपनी थी जिसका प्रोडक्शन प्लांट भुज गुजरात में स्थित था। इस कंपनी के ट्रक्स इंडिया में असेंबल होते थे। इस कंपनी के ट्रक्स काफी बेहतरीन हुआ करते थे। इनकी ट्रक्स की पावर और कंफर्ट लेवल कुछ अलग ही थी, पर कुछ कारणों की वजह से ये कंपनी बंद हो गई। ये कंपनी भारत में बंद क्यों हुई उसके ऊपर हमने एक डिटेल वीडियो बनाया है, आप उसे भी देख सकते हैं। इसके बाद आती है एम ए एन यानी मैन। इस कंपनी का प्लांट पीथमपुर मध्य प्रदेश में स्थित था। इस कंपनी का भारत में काफी अच्छा खासा मार्केट था, पर कुछ कारणों की वजह से इन्हें इंडिया में प्रोडक्शन बंद करना पड़ा। पर दोस्तों आज भी इंडिया में मैन कंपनी का रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर है, जहां पर इनके भारत के बाहर के जो ट्रक्स है उनकी रिसर्च एंड डेवलपमेंट होती है। इसके बाद आती है kamaz. ये एक रशियन ब्रांड था। इस कंपनी का प्लांट होसुर तमिलनाडु में स्थित था। यहाँ पर इनका असेंबली प्लांट था, जहां पर इनकी गाड़ियों के कंपोनेंट्स को असेंबल करके ट्रक्स को असेंबल किया जाता था। पर लो सेल्स के चलते इस कंपनी को भी भारत छोड़ना पड़ा। हमारे भारत के मार्केट को समझ पाना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि जो चीज दुनिया में चलती है वो इंडिया में नहीं चलती है, और जो इंडिया में चलती है वो बाहर नहीं चलती है। ये एक समीकरण हो चुका है। इसी के चलते और एक कंपनी को भारत को छोड़ना पड़ा था, जिसका नाम था hino. ये एक जापानीज ब्रांड था। इनकी ट्रक्स को काफी लोग पसंद करते हैं पूरे दुनिया में, क्योंकि इनका बहुत बड़ा मार्केट है। पर इनका जो सेल्स था भारत में वो काफी कम था, क्योंकि इंडिया में इन गाड़ियों की कीमत बहुत ज्यादा हुआ करती थी। इनके जो सारे कंपोनेंट्स थे वो थाईलैंड से इंडिया में आते थे, और इंडिया में इनका जो असेंबली प्लांट था वो भिवंडी थाने में था। इस भिवंडी प्लांट में इनकी असेंबली हुआ करती थी और असेंबली करके ये ट्रक बेचा करते थे। इसी के चलते गाड़ियों की कीमत बहुत ज्यादा थी। इसी के चलते इन्हें लो सेल्स का सामना करना पड़ा था। इस कंपनी की ट्रक्स पावर, कंफर्ट, परफॉर्मेंस में हर चीज में आगे थी, पर इंडियन मार्केट को कोई समझ नहीं पाया। और दोस्तों आप में से बहुत ही कम लोग जानते होंगे, ashok Leyland के ट्रक्स और बसेस में जो एच सीरीज के इंजन होते हैं, इन तमाम इंजन को hino कंपनी ने ही डेवलप किया था ashok Leyland के साथ मिलकर। और आज इसी टेक्नोलॉजी के कारण बहुत सारे लोग ashok Leyland कंपनी के ट्रक्स और बसेस को पसंद करते हैं। तो बस यही था इस वीडियो के लिए। अगर आपको हमारा छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।